नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel VLE hub में। दोस्तों आज का वीडियो जो है वो ऑन डिमांड वीडियो है। बहुत सारे मेरे जो है व्यूअर्स हैं वो कह रहे थे सर कि मुझे जहाँ तो पेटीएम का अपना जो है एजेंट ऐड कर लीजिए, अपने अंडर सब एजेंट ऐड कर लीजिए, या हमें बताइए कि हम किस तरीके से जो है पेटीएम के बीसी एजेंट बन सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हम किस तरीके से पेटीएम के बीसी एजेंट बन सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा, बिल्कुल जो है सटीक और बिल्कुल सही जानकारी दूंगा, कोई फेक इसमें इंफॉर्मेशन नहीं है। एक तो मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात करके बताऊंगा किस तरीके से हम बीसी एजेंट बन सकते हैं, और दूसरा मैं अपने तरीके से आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से और बीसी एजेंट बन सकते हैं, जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन से हटके है। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, ज़रा भी स्किप ना करिएगा अगर आप बीसी एजेंट बनना चाहते हैं। दोस्तों जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही प्रेस कर लें बेल आइकन को, ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे और आपको इसी तरीके से जो है इन्फॉर्मेशन से भरी हुई वीडियोस मिलती रहे। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं एक ऑफिशियल जो है Twitter हैंडल है यहाँ पर पेटीएम पेमेंट्स बैंक का। यहाँ पर किसी ने क्वेरी करी हुई है कि hello Paytm is not a mini branch in my area, I want to open a mini branch of Paytm, thanks. कि हमारे एरिया में कोई भी जो पेटीएम की छोटी ब्रांच नहीं है, हम अपने एरिया में एक मिनी ब्रांच खोलना चाहते हैं तो हम कैसे खोलें। तो यहाँ पर पेटीएम केयर्स का रिप्लाई आता है, hello we request you to kindly go through this link for registration, और लिंक नीचे प्रोवाइड किया जाता है। तो हम इस लिंक पर क्लिक कर लेते हैं और इस लिंक को खोल लेते हैं। दोस्तों जैसे ही इस लिंक को खोलते हैं हम यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन का फॉर्म आ रहा है, देख सकते हैं आप, एक Paytm dot com B C A registration form, और ये फॉर्म हमें फिल कर लेना है। इसमें हम सिंपल सी डिटेल है दोस्तों, अपना मोबाइल नंबर, अपना फुल नेम, मोबाइल नंबर डाल के फुल नेम डाल लें, और बिजनेस एड्रेस जहाँ पे आप अपना ये सेंटर खोलना चाहते हैं के वाई सी, अपना पिन कोड डाल लें, अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर लें जो भी आपकी स्टेट हो। उसके बाद आपको बताना है कि आपके पास कोई फिक्स्ड आउटलेट है कि नहीं है। तो दोस्तों आपके पास फिक्स्ड आउटलेट होना चाहिए तभी आपको ये मिलेगा, तो येस करें इसको और कोई शॉप अपने पास रख लें अगर नहीं है तो। उसके बाद कहते हैं कि क्या आप किसी और बैंक का सर्विस पॉइंट आपके पास है, यदि है तो येस कर दे, अगर नहीं है तो नो करके इसको सबमिट कर दे, और आपको जो है जो है पेटीएम की तरफ से एक रिप्लाई आ जाएगा। तो आइए हम इसको फिल कर लेते हैं और देख लेते हैं किस तरह का, का तरीके का हमें रिस्पांस यहाँ से आता है। तो दोस्तों हमने सारी ये डिटेल्स भर ली हैं और आप यहाँ पर नो करें। दोस्तों अगर मैंने येस करने की कोशिश की तो इसने लिख दिया कि you are not eligible, तो आप यहाँ पर नो करके इसको सबमिट करते हैं। तो जैसे ही आप इसको नो करके सबमिट करोगे तो आपका ये फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा।
अब देख सकते हैं आप, आपके सामने इस तरीके से मैसेज आ चुका है, thank you, our team will reach out to you soon. तो दोस्तों इस तरीके का मैसेज जब आपको आ गया तो इसका मतलब कि आपकी रजिस्ट्रेशन <clears throat> हो चुकी है। ये हो गया एक मेथड दोस्तों कि आप किस तरीके से जो है आप अपनी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अब दूसरा मेथड जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको थोड़ा ध्यान से आप सुनिएगा। वो एक काफ़ी बढ़िया मेथड है। इसी मेथड से मैंने जो है अपना बीसी पॉइंट लिया था और आज से दो साल पहले की बात है। अब तो काफ़ी लोग अवेयर हो चुके हैं किस तरीके से हमें मिलेगा, क्या है क्या नहीं। उस समय काफ़ी कम लोगों को पता था कि किस तरीके से मिलेगा, क्या होगा क्या नहीं। तो काफ़ी मुश्किल से मुझे ये जो है बीसी पॉइंट उस वक्त मिला था। अगर मुझे उस वक्त दोस्तों मिल गया इस मेथड से तो आशा करता हूँ कि आपको भी इस मेथड से आसानी से मिल जाएगा। आपको करना है क्या है, आपके आसपास में जो भी आपका नियर बाय आपका के वाई सी पॉइंट है आपको वहाँ पे जाना है। वहाँ पर जैसे ही आप जाओगे वहाँ पर जो भी बीसी एजेंट होंगे आपको उनसे बात करनी है कि सर हम मुझे भी इंटरेस्ट है जो है के वाई सी पॉइंट लेने में, तो मुझे आपके अपने डिस्ट्रिक्ट हेड या जो भी आपके पास टीम पेटीएम के टीम की तरफ से आते हैं आपके पास, क्या उनका आप मुझे कंटेक्ट नंबर दे सकते हैं, मुझे भी अपना जो है बीसी बनना है पेटीएम का। तो वो आपको उनका नंबर दे देंगे दोस्तों, आप उनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं और वो आपको बड़ी ही आसानी से आपकी जो भी फॉर्मेलिटीज़ होंगी, आपकी शॉप की फ़ोटोग्राफ्स होंगी, आपके फ़ोटोग्राफ्स होंगे, आपके सिग्नेचर, रजिस्ट्रेशन जो भी होगी वो सारी की सारी आपकी शॉप पर आकर ही कर जाएंगे। तो दोस्तों मुझे भी ऐसे ही मिला था, जब मुझे खोलना था तो मैंने भी ऐसे ही अपने नियर बाय के वाई सी पॉइंट के पास गया था, उनसे मैंने बात करी, सर मैं इंटरेस्टेड हूँ, मैं भी के वाई सी पॉइंट जो है अभी पेटीएम का लेना चाहता हूँ। तो उन्होंने उनसे मैंने जो डिस्ट्रिक्ट के हेड थे उनका नंबर लिया, उनसे कंटेक्ट करा और उन्होंने खुद जो है मेरे ऑफिस में आकर विज़िट करी और मेरी सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके पंद्रह से बीस दिन के अंदर मुझे जो था बी सी पॉइंट दिला दिया था। आशा करता हूँ आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक करना और हमारी वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे एक और अपडेट के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद दोस्तों।